गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं dr v.k. mishra, gastroenterologist from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. आज हम अपनी एजुकेशनल सीरीज में आगे बात करेंगे कीटोजेनिक डाइट के बारे में। ये कॉमनली जानी जाती है एज कीटो डाइट। आपने बहुत लोगों को सुना होगा कि ये तो कीटो डाइट पे हैं या ये कीटो डाइट इस्तेमाल कर रहे हैं। ये एक्चुअली कीटोजेनिक डाइट कहलाती है। ये एक प्रकार की साइंटिफिक डाइट है। आज हम एनालाइज करेंगे कि कीटोजेनिक डाइट क्या है, ये कहाँ हमें हेल्प करती है, इसके क्या साइड इफेक्ट हैं एंड हमें इसे, इसे किस तरह से यूज करना चाहिए। तो कीटो डाइट के बारे में सबसे पहले हम जानने की कोशिश करेंगे कि कीटो डाइट क्या है। ये एक्चुअली लो कार्बोहाइड्रेट डाइट है। हम जो भी खाना खाते हैं इसमें तीन तरह की चीजें होती हैं। एक होते हैं कार्बोहाइड्रेट्स जो बेसिकली शुगर बेस्ड होते हैं, दूसरे होते हैं प्रोटीन्स जो बेसिकली नाइट्रोजन बेस्ड होते हैं, एंड तीसरे होते हैं फैट्स या चर्बी। जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो हमारे खाने की जो मात्रा है उसमें काफी ज्यादा होते हैं। जैसे हम चावल खाते हैं, रोटी खाते हैं, इवन सब्जियां खाते हैं, जितनी भी मिठाइयां हैं, शुगर है, ये सब कार्बोहाइड्रेट्स हैं। जो हम प्रोटीन्स इस्तेमाल करते हैं, जितना भी नॉन वेजिटेरियन फूड है, जैसे चिकन है, मटन है, अंडा है, मछली है, जो वेजिटेरियन डाइट है इसमें जैसे दाल है, I mean छोला है, पनीर है, ये सब बेसिकली प्रोटीन्स हैं। और फैट्स आप जानते हैं कि जैसे घी है, रिफाइंड है, जितने भी ऑयल्स हैं ये बेसिकली फैट्स हैं। तो हमारी जो डाइट होती है बेसिकली कॉम्बिनेशन होती है कार्बोहाइड्रेट का, फैट का एंड प्रोटीन का। ऑन एन एवरेज ऐसा माना जाता है कि हम जो डाइट लेते हैं उसमें अप्रोक्सीमेटली 60-70% के आसपास कार्बोहाइड्रेट ही होते हैं एंड करीब करीब जो ना 15 से 20% के आसपास प्रोटीन्स एंड 10 से 15% fat. This is a usual combination. जो कीटोजेनिक डाइट है इन सब कॉम्बिनेशंस को बेसिकली रिवर्ट कर देती है, इन द सेंस कि जो कीटोजेनिक डाइट है या कीटो डाइट है ये बेसिकली लो कार्बोहाइड्रेट डाइट है। इसमें जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं वो बहुत कम मात्रा में खाए जाते हैं या बहुत कम मात्रा में इस्तेमाल किए जाते हैं। जो ज्यादातर कैलोरीज इस्तेमाल होती हैं कीटो डाइट में वो बेसिकली फैट या प्रोटीन से आती हैं, कार्बोहाइड्रेट बहुत कम इस्तेमाल किए जाते हैं। इसका मतलब ये है कि आप अपने खाने में शुगर्स बंद करेंगे, सोडा बिल्कुल यूज नहीं करेंगे, पेस्ट्रीज, स्वीट्स, मिठाइयां, ब्रेड्स, चावल, इन सब चीजों को एक्चुअली बंद करने की जरूरत पड़ेगी क्योंकि आपको कार्बोहाइड्रेट बहुत रिड्यूस करने की जरूरत पड़ेगी। ना वे कैसे काम करती है?
जब आप 50 ग्राम से कम मात्रा में भी अगर कार्बोहाइड्रेट इस्तेमाल करते हैं या 50 ग्राम से कम कार्बोहाइड्रेट लेते हैं तो बेसिकली आपकी जो बॉडी है उसमें जो शुगर का लेवल है वो थोड़ा सा नीचे की तरफ चलने लगता है, इन द सेंस कि एक्चुअली जो कार्बोहाइड्रेट है बॉडी उसे फ्यूल मानती है। जैसे गाड़ी पेट्रोल से चलती है, ऐसे ही कार्बोहाइड्रेट फ्यूल है। अगर आपने कार्बोहाइड्रेट कम खाया तो आपकी बॉडी में फ्यूल की जो मात्रा है वो बेसिकली कम हो जाएगी। जैसे ही फ्यूल की मात्रा कम होगी कार्बोहाइड्रेट के चलते, तो जो हमारी बॉडी है वो अल्टरनेट फ्यूल सोर्सेज को यूज करना चालू करेगी, which takes around three to four days time. इसका मतलब कि अगर आप 50 ग्राम से भी कम कार्बोहाइड्रेट लेते हैं और आप प्रोटीन एंड फैट ठीक मात्रा में लेते चले जाते हैं, तो 3 से 4 दिन के बाद आपकी जो बॉडी है फैट एंड प्रोटीन है उसको बेसिकली एज फ्यूल इस्तेमाल करना चालू कर, कर देती है। अगर फैट एंड प्रोटीन को यूज करना चालू कर देगी तो बेसिकली आपकी बॉडी के अंदर जो फैट है उसका ब्रेकडाउन शुरू हो जाएगा, एंड उसका ब्रेकडाउन शुरू हो जाएगा तो कैलोरीज बॉडी को उससे मिलने लगेंगी। जब फैट बेसिकली ब्रेकडाउन होता है तब कीटोन्स बनते हैं, इसलिए इसे कीटोसिस कहा जाता है, इसीलिए इस डाइट को कीटोजेनिक डाइट कहा जाता है, क्योंकि जैसे ही फैट जो है ना बर्न होगा तो कीटोन्स बनेंगे, और कीटोन्स जैसे ही बनेंगे आपको वेट लॉस की जो एक प्रक्रिया है वो चालू हो हो जाती है, इसलिए इसको कीटोजेनिक डाइट कहते हैं। लेकिन एक चीज ध्यान रहे कि कीटोजेनिक जो डाइट है ये basically short term diet plan है। It's a scientific diet but it's a short term diet. आप जिंदगी भर के लिए कीटोजेनिक डाइट पर रखकर आप शरीर को नुकसान करेंगे, इस चीज का ध्यान रहे। तो it's a short term diet जो मेडिकली यूज की जाती है। ये किन पेशेंट्स को यूज की जाती है, ये क्वेश्चन खड़ा होता है। अगर आप बहुत ओवरवेट हैं, आप वेट कम करना चाहते हैं, तो आपको कीटोजेनिक डाइट पर जाने की सलाह दी जाती है। In some medical conditions also आप कीटोजेनिक डाइट यूज कर सकते हैं। जैसे अगर आपको एपिलेप्सी है या मिर्गी की बीमारी है, अगर आपको हार्ट डिजीज है, आप ओवरवेट हैं और हार्ट डिजीज साथ में है, तो आपको कीटोजेनिक डाइट यूज करने की सलाह दी जाती है। अगर आपको ब्रेन की कोई प्रॉब्लम्स हैं, है ना, तो भी जो है ना आपको कीटोजेनिक डाइट यूज करने की सलाह दी जाती है। अगर आपको बार-बार चेहरे पर एक्नी हो रही है, वो बहुत ज्यादा हो जाती है कभी-कभी, जिसे एक्नी वल्गेरिस कहते हैं, अगर एक्नी बार-बार हो रही है तो भी आपको कीटोजेनिक डाइट पर जाने की जरूरत होती है। लेकिन ये ध्यान रहे कि आप अगर मोटे भी हैं लेकिन आपको डायबिटीज है और डायबिटीज टाइप 1 है पर्टिकुलरली, जिसमें आप इंसुलिन पर हैं, तो ये डाइट कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। इसका मतलब कि अगर आपको टाइप 1 डायबिटीज है तो आपको किसी भी हालत में कीटोजेनिक डाइट या कीटो डाइट इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
सबसे ज्यादा जो हम इस्तेमाल करते हैं ये डाइट, वो है बेसिकली वेट लॉस के लिए, ये ओबेसिटी के लिए। ये बेसिकली 3 से 6 महीने में काफी आपका वजन कम करने की ताकत रखती है। ये बेसिकली हमारे मेटाबॉलिज्म को जो है चेंज कर देती है, क्योंकि हम कार्बोहाइड्रेट कम लेते हैं, प्रोटीन ज्यादा लेते हैं, फैट ज्यादा लेते हैं, तो अल्टरनेट फ्यूल के रूप में ये जो डाइट है ये बेसिकली हमारे जो फैट है उसको ब्रेक डाउन करती है, इन कीटोन्स प्रोड्यूस करती है। That's number 1। जब ये इस तरह के चेंज करेगी तो एक्चुअली जो ना इंसुलिन का यूटिलाइजेशन बेटर तो होता है, लेकिन इंसुलिन का रिक्वायरमेंट कम हो जाता है, क्योंकि अब आप कार्बोहाइड्रेट ज्यादा खा नहीं रहे हैं और चूंकि इंसुलिन का रिक्वायरमेंट कम हो जाता है तो बहुत सारे चेंजेस आते हैं मेटाबॉलिज्म में, जिसके चलते आपका वेट बेसिकली कम होने लगता है। ये भी बात सही है कि अगर आप अपनी डाइट में फैट्स एंड प्रोटीन्स ज्यादा मात्रा में लेते हैं तो ये बेसिकली सेटाइटी देती है, आपको काफी समय तक पेट भरा भरा लगता है एंड आपकी जो एक डाइट है एंड आपकी जो एपेटाइट है वो बेसिकली रिड्यूस हो जाती है, तो इसलिए भी आपका वेट कम होने लगता है। तो changes in the metabolism plus increase satiety, ये दो रीजंस हैं जिसके चलते कीटो डाइट आपको हेल्प करती है वेट लॉस करने में। नाउ बहुत सारी वो, वो आई मीन स्टडीज ऐसी आई कि अगर आप कीटो डाइट यूज करते हैं, कीटोजेनिक डाइट यूज करते हैं, तो एक्चुअली कैंसर का इंसिडेंस कम हो जाता है। This is very surprising but scientific fact यही है। एक्चुअली होता क्या है कि इंसुलिन एक्चुअली हमारी जो बॉडी है उसमें शुगर मेटाबॉलिज्म के लिए जिम्मेदार है, या जितना भी कार्बोहाइड्रेट होता है उसके मेटाबॉलिज्म के लिए जिम्मेदार है। जो हम खाते हैं कार्बोहाइड्रेट, उससे एक्चुअली हमारी बॉडी में या ब्लड में शुगर बनती है। वो जो शुगर बनेगी उसको यूज करने के लिए या उसको स्टोर करने के लिए इंसुलिन ही रिस्पॉन्सिबल होता है। जो कीटोजेनिक डाइट है वो बेसिकली हमारा जो फ्यूल है बहुत रफ्तार से यूज करती है। तो चूंकि हमने कार्बोहाइड्रेट खाया वो कम मात्रा में है, एंड वो जो कम मात्रा में कार्बोहाइड्रेट है वो बेसिकली इस कीटोजेनिक डाइट के कारण बहुत स्पीड से इस्तेमाल हो जाता है। तो वो स्पीड से अगर इस्तेमाल हो जाएगा तो आपका इंसुलिन का रिक्वायरमेंट कम हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि आपकी जो बॉडी है वो इंसुलिन कम बनाएगी और आपकी बॉडी इंसुलिन कम यूटिलाइज करेगी, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट आपने रिड्यूस कर दिए हैं। एंड बहुत सारा साइंटिफिक डाटा है जो ये कहता है कि अगर आपकी बॉडी में इंसुलिन लोअर लेवल पे है, लोअर लेवल इंसुलिन प्रोडक्शन है, तो बहुत सारे कैंसर्स ऐसे हैं जिनकी होने की संभावना कम हो जाती है। तो also this is one of the scientific fact कि लोअर इंसुलिन लेवल बेसिकली जो बहुत सारे कैंसर्स हैं उनको प्रिवेंट करता है। नाउ हार्ट डिजीज और कीटोजेनिक डाइट, इसके बारे में क्या कॉम्बिनेशन है, क्या कोरिलेशन है? आप ये देखिए कि कीटोजेनिक डाइट में मैं बोलता हूं आपको कि प्रोटीन ज्यादा खाना और फैट ज्यादा खाना है, तो देखने से तो कितना कंट्राडिक्टरी लगता है कि हार्ट की बीमारी है एंड आपको फैट ज्यादा खाने के लिए बोला जा रहा है, तो on face it looks basically contradictory, but ये सच्चाई नहीं है। जब आप कीटोजेनिक डाइट पर होते हैं तो आपका बेसिकली इंसुलिन का प्रोडक्शन कम हो जाता है। जब आपका इंसुलिन का प्रोडक्शन कम हो जाता है तो बेसिकली आपका प्रोडक्शन ऑफ the cholesterol भी रिड्यूस हो जाता है। तो चूंकि आपके लिपिड लेवल्स बेटर होने लगते हैं, कोलेस्ट्रॉल का प्रोडक्शन आपका रिड्यूस होने लगता है, तो ये सब जो प्रॉब्लम्स हैं जैसे हाई ब्लड प्रेशर है, एथेरोस्क्लेरोसिस है, या जो है ना डिस्टर्ब लिपिड्स हैं या हार्ट प्रॉब्लम्स हैं, इनमें कीटोजेनिक डाइट वास्तव में आपको मदद करती है। लेकिन ये कितने समय तक मदद करेगी, कितने टाइम तक मदद करेगी, it's a questionable issue. Long term results क्या हैं that we do not know, but ये बात सही है कि अगर आपको ये तीनों प्रॉब्लम्स हैं, high blood pressure, atherosclerosis and जो ना हार्ट डिजीज, तो जो कीटोजेनिक डाइट है वो आप हेल्प करती है, क्योंकि ये कोलेस्ट्रॉल का जो प्रोडक्शन है या ट्राइग्लिसराइड के प्रोडक्शन है उसको रिड्यूस करती है। नाउ आगे चल के हम देखें कि ये जो डाइट है ये वास्तव में उस यंगर पॉपुलेशन को, पर्टिकुलरली फीमेल्स को, जो एक्नी है उसमें क्या हेल्प करती है। बहुत सारी स्टडीज ने ऐसा बोला है कि जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं basically they are linked to many skin problems, and many skin problems में से यंगर फीमेल्स में एक्नी इज द वन जिसमें कार्बोहाइड्रेट सबसे ज्यादा ट्रबलसम है। अगर कीटोजेनिक डाइट के चलते इंसुलिन प्रोडक्शन कम हो जाता है तो बेसिकली ऐसा देखा गया है कि जो एक्नी के ब्रेकआउट्स हैं वो भी बेसिकली कम हो जाते हैं। इसका मतलब कि कीटोजेनिक डाइट में इंसुलिन का प्रोडक्शन कम होगा, एक्नी के ब्रेकआउट्स कम होंगे, तो आपको बार-बार एक्नी होने की समस्या कम हो जाएगी। एक्चुअली इंसुलिन जो है ना, ऐसा माना जाता है कि ये बहुत सारे दूसरे हार्मोन्स को भी इंड्यूस करता है जो एक्नी के लिए या ब्रेकआउट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इसका मतलब कि अगर आप कीटो डाइट पर हैं, इंसुलिन का लेवल कम हुआ तो दूसरे हार्मोन्स भी इंड्यूस कम होंगे, और चूंकि दूसरे हार्मोन्स कम इंड्यूस होंगे तो ब्रेकआउट की जो समस्या है वो कम हो जाएगी। नाउ अब हम आगे चल के देखेंगे कि डायबिटीज का कीटोजेनिक डाइट से क्या रिलेशन है। एक रिलेशन तो डायरेक्ट है, इन द सेंस कि अगर आप लो कार्बोहाइड्रेट डाइट, डाइट लेते हैं, आप कार्बोहाइड्रेट कम लेते हैं, तो नेचुरली आपका जो ब्लड शुगर है वो बेटर कंट्रोल होने लगता है, क्योंकि आप कार्बोहाइड्रेट कम ले रहे हैं, ब्लड शुगर की जो स्पाइक्स हैं वो कम होंगी और आपका शुगर का कंट्रोल बेसिकली बेटर होगा। जितनी बाकी सारी डाइट्स हैं उनके कंपैरिजन में ऐसा माना जाता है कि कीटोजेनिक डाइट सबसे ज्यादा प्रिडिक्टेबल है as far as the blood sugar control is concern. Now ये भी है बात सही कि जैसे over a period of time आपका फैट बर्न होगा, फैट बर्न होगा तो आपकी बॉडी कीटोन्स प्रोड्यूस करेगी, फैट बर्न होगा तो over a period of time आपका जो वेट है वो कम होगा। जैसे ही आपका वेट कम होगा तो आपका इंसुलिन का रिक्वायरमेंट कम होगा, तो उसके चलते भी आपकी जो डायबिटीज है वो बेटर कंट्रोल होती चली जाती है। लेकिन इसमें एक चीज समझने की है कि अगर आपको टाइप वन डायबिटीज है, और अगर टाइप वन डायबिटीज है और आप इंसुलिन पर हैं तो अगर आपको कीटोन्स होते हैं या कीटोन्स ज्यादा होते हैं तो वो डेंजरस हो सकते हैं। तो इसलिए आपको टाइप वन अगर डायबिटीज है तो आप कीटोजेनिक डाइट पे जाना चाहते हैं तो आपको पहले अपने डॉक्टर से बात करने की जरूरत है कि आपको कीटोजेनिक डाइट पे जाना चाहिए या कीटोजेनिक डाइट पे नहीं जाना चाहिए। Otherwise for a short term plan in type two diabetes, ketogenic diet certainly helps you out. ये ब्लड शुगर को बेटर कंट्रोल करती है, ये वेट को बेटर कंट्रोल करती है, एंड ग्लाइसेमिक आपका जो स्टेटस है उसको बेटर करती है। जहां तक एपिलेप्सी का सवाल है, जो नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे कि जो एपिलेप्सी या मिर्गी की बीमारी है, क्या मिर्गी की बीमारी में कीटोजेनिक डाइट हेल्प करती है? एक्चुअली मिर्गी की बीमारी के ट्रीटमेंट में कीटोजेनिक डाइट सिंस 1920 से यूज की चली जा रही है। आप देखिए कब से यूज हो रही है, 1920 से यूज हो रही है। कीटोजेनिक जो डाइट है ये कीटोन्स बनाती है। इन कीटोन्स बना के जो कीटोन्स होते हैं, ऐसा माना जाता है कि जो मिर्गी में जो दौरे पड़ते हैं या सीजर्स आते हैं उनको बेटर कंट्रोल करने में हमेशा मदद करती है। लेकिन अगर बच्चों में मिर्गी की बीमारी है, आप कीटोजेनिक डाइट पे बच्चे को शिफ्ट करना चाहते हैं तो पहले अपने डॉक्टर से डिस्कस करेंगे एक बार कि आपका बच्चा क्या मेडिकेशन ले रहा है, आपके बच्चे का वेट कितना है, एंड इसको बच्चे को कीटोजेनिक डाइट पर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। लेकिन ये बिल्कुल बात सही है कि जो कीटोजेनिक डाइट पर पेशेंट्स होते हैं जिन्हें मिर्गी की बीमारी है या एपिलेप्सी है, उनका जो एक सीजर्स हैं वो बेटर कंट्रोल होते हैं ऑन कीटोजेनिक डाइट। अकेली कीटोजेनिक डाइट से मिर्गी कंट्रोल नहीं, बहुत सारे दूसरे जो डिसऑर्डर्स हैं जो नर्वस सिस्टम के हैं, जैसे अल्जाइमर्स डिजीज जिसमें भूलने की बीमारी हो जाती है बढ़ती उम्र में, या पार्किंसोनिज्म डिजीज जिसमें कंपन की बीमारी हो जाती है, या बहुत सारे स्लीप डिसऑर्डर्स हैं। ऐसा माना जाता है कि ये जो डिसऑर्डर्स ब्रेन के हैं या स्पाइन के हैं, इनमें भी कीटोजेनिक जो डाइट है या कीटो डाइट है ये मदद करती है। ऐसा माना जाता है कि जो कीटोन्स प्रोड्यूस करती है कीटो डाइट, ये इन सब बीमारियों की जो प्रोग्रेशन है उसकी स्पीड कम करती है या स्पीड को हाल्ट करती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि विज्ञान ऐसा मानती है कि जो कीटोन्स प्रोड्यूस होते हैं वो पॉसिबली ब्रेन की जो सेल्स हैं उनको हेल्प करते हैं और जो डैमेज की प्रक्रिया है उसको स्लो डाउन करते हैं या जो डैमेज की प्रक्रिया है उसको हाल्ट करते हैं। नाउ हम आगे चल के देखेंगे कि फीमेल्स, पर्टिकुलरली यंगर फीमेल्स जो ओबेसिटी है उनमें पीसीओडी की समस्या काफी कॉमन होती है या पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम काफी कॉमन होता है, जो एक्चुअली इनफर्टिलिटी भी आगे चल के कर सकता है। एक्चुअली पीसीओडी में होता क्या है? पीसीओडी में होता यह है कि आपकी ओवरी की साइज बढ़ जाती है। ओवरी की साइज बढ़ने के अलावा जो ओवरी से एग्स निकलते हैं उनके चारों तरफ एक फ्लूइड का सैक बन जाता है। तो एग्स के चारों तरफ फ्लूइड का सैक बन जाता है, ओवरी की साइज बढ़ जाती है। This is basically polycystic ओवरी सिंड्रोम। जो पीसीओडी है, PCOD basically is the very common reason for infertility. विज्ञान ऐसा मानती है कि अगर हाई लेवल ऑफ इंसुलिन है बॉडी में, आपको ओबेसिटी है, तो आपको पीसीओडी की संभावना बढ़ेगी। इसलिए जितने भी मेटाबॉलिक सिंड्रोम हैं, मेटाबॉलिक सिंड्रोम में PCOD is also one of the cofactors जिसमें कि ये सब प्रॉब्लम्स खड़ी होती हैं because of the high insulin level. अगर आप कीटोजेनिक डाइट पे जाते हैं तो क्या होता है? कीटोजेनिक डाइट एक्चुअली दोनों चीजों को कम करती है। ये बेसिकली इंसुलिन का लेवल भी कम करती है और इंसुलिन जो आपको रिक्वायरमेंट है उसको भी कम करती है, क्योंकि आपका वेट कम होने लगता है। So you make less insulin and you need less insulin because आपका वेट भी कम होने लगा है। तो अगर आप इंसुलिन कम बनाएंगे तो बेसिकली जो पीसीओडी का जो इंसिडेंस है वो कम होता चला जाता है। इसके अलावा लेकिन अगर पीसीओडी है तो सिर्फ कीटोजेनिक डाइट से काम नहीं चलेगा। कीटोजेनिक डाइट के अलावा आपको एक्सरसाइज करने की जरूरत है, आपको अपना वजन कम नहीं करने की जरूरत है। तो वजन कम आप करेंगे, आप अपनी लाइफस्टाइल चेंज करेंगे, कीटो डाइट पे जाएंगे, तो आपको जो है पीसीओडी से निकलने में मदद मिलेगी। नाउ एक्सरसाइज और कीटोजेनिक डाइट का क्या रिलेशन है? बहुत सारे जो एथलीट्स हैं, athletes particularly the runners and cyclist, या जो एरोबिक एक्सरसाइज में होते हैं, वो बेसिकली कीटो डाइट यूज करते हैं। ऐसा माना जाता है कि जो कीटो डाइट है आपको एंड्योरेंस को बढ़ाती है। It also improves muscle to fat ratio. ये बेसिकली मस्कुलर जो एक मास है उसे बढ़ाती है एंड फैट के उसको कम करती है। तो मसल टू जो फैट रेशो है वो बेसिकली कम हो जाता है। तो अगर एंड्योरेंस बढ़ाना है तो कीटो डाइट यूटिलाइज की जा सकती है। लेकिन साइंस ऐसा भी मानती है कि ये आपका जो एंड्योरेंस तो बढ़ाती है, लेकिन जहां तक पीक परफॉर्मेंस है अगर उसको इंप्रूव करना है तो पीक परफॉर्मेंस शायद कीटो डाइट इंप्रूव नहीं करती है। जो पीक परफॉर्मेंस है वो शायद कार्बोहाइड्रेट ही यूज कर सकते हैं। नाउ अगर जो है ना कीटोजेनिक डाइट या कीटो डाइट के इतने सारे फायदे हैं तो क्या इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी हैं? हम साइड इफेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। विज्ञान ऐसा मानती है कि साइड इफेक्ट्स बहुत सीरियस नहीं है। जो सबसे कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं वो हैं बेसिकली इस तरह के, जैसे आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, आपका ब्लड शुगर लो होगा तो थोड़े से आपको सिर में दर्द, चक्कर या इस तरह की चीजें शुरू में महसूस हो सकती हैं, आपको इंडाइजेशन हो सकता है। समहाउ ऐसा देखा गया है कि जो इंसिडेंस ऑफ किडनी स्टोन्स और एसिडोसिस वो कीटो डाइट पे हमेशा ज्यादा होता है। तो किडनी स्टोन्स का जो इंसिडेंस है वो ज्यादा होता है। तो इसलिए अगर आप कीटो डाइट पे हैं तो आपको अपना लिक्विड इंटेक काफी बढ़ाने की जरूरत है। ये भी बात सही है कि अगर आप कीटो डाइट पर हैं तो कभी-कभी आपको कीटो फ्लू जैसे सिम्टम्स आने चालू हो जाते हैं।
कि आपको सिर में दर्द होने लगेगा, आपको कमजोरी महसूस होगी, आपको चिड़चिड़ापन या इरिटेबिलिटी होगी। कभी-कभी ऐसा भी लग सकता है कि मुझे काफ़ी थकान महसूस हो रही है। तो अगर कीटोन्स ज़्यादा हैं, लंबे समय से आप कीटोजेनिक डाइट पे हैं, तो कीटो फ्लू के कुछ सिम्टम्स जो है ना आपको आने लगेंगे। अगर ऐसा है तो आपको कीटोजेनिक जो डाइट या कीटो डाइट है उसको कुछ दिन के लिए ब्रेक देने की ज़रूरत है। नाउ जब भी आप कीटो डाइट पर जाने का प्लान बनाते हैं या इस्तेमाल करने का विचार करते हैं तो आपको जो है इन चीज़ों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। ये बात बिल्कुल सही है कि ये फैट को कम करती है, ये बात सही है कि ये मसल को, अ, मसल मास को बढ़ाती है, ये बात सही है कि डायबिटीज़ को ये बेटर कंट्रोल करती है। बट कीटो डाइट पर जाने के पहले या जो ना कीटो डाइट पे हैं तो नॉर्मल डाइट पे आने के बाद, इन दोनों पर आपको ध्यान देने की जरूरत पड़ती है, क्योंकि ये काफी ट्रिकी हो सकता है अगर आपको डायबिटीज है, हाई ब्लड प्रेशर है, हार्ट की प्रॉब्लम है या आपको ओबेसिटी है। तो पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें कि हमें ये प्रॉब्लम्स हैं, हम कीटोजेनिक डाइट पर शिफ्ट होना चाहते हैं, तो कीटोजेनिक डाइट में शिफ्ट होने से कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई रिस्क फैक्टर तो नहीं है। तो अब आप उससे डिस्कस करके तभी कीटोजेनिक डाइट पर जाएं। तो ketogenic diet short term diet है, ये थेरेपेटिक डाइट है। ये बात सही है कि ये obesity, diabetes, PCOD, heart problems, cancer, इन सभी में मदद करती है, लेकिन इसके अपने साइड इफेक्ट्स हैं, इसकी अपनी प्रॉब्लम्स हैं, ये थेरेपेटिक डाइट है। तो अगर आपको कीटोजेनिक डाइट पे जाना है तो अपने डॉक्टर से प्रॉपर आई मीन डिस्कस करें, इसके बाद ही इस डाइट पे जाने की कोशिश करें। Thank you very much.